AI-NC के special feature के साथ MiWi लेके आ गया है Duopods K7 1500 रुपे की range में आ रहे हैं ये earbuds तो कैसे हैं, क्या-क्या features हैं, क्या लेने लाएक हैं, कैसा है force look सब कुछ आपको दिखाएंगे इसी unboxing video में तो चलिए शुरू करते हैं MiWi Duopods K7 की unboxing तो सबसे पहले box के पीछे देख लें कि इन earbuds के बारे में main specifications क्या दी गई हैं, तो सबसे खास बात 2 Duopods K7 के वो यह है कि यह clear calls के लिए AI-ENC के साथ आता है, latest Bluetooth 5.3 आपको इसमें मिलने वाला है one-touch, play, pause, answer calls, यानि की earbuds पर one-touch करके आप यह सारे actions कर पाएंगे made in India, one-year की limited warranty के साथ आता है, super solid base powerful drivers इसमें दिये गया और साथ में sweat proof भी है, यानि की IPX 4.0 rating के साथ आता है, तो यह थे इसके main features, चलिए box open करते हैं और देखते हैं इसका first look तो सबसे पहले मीवी का, welcome to the crew का card आपको मिलेगा, साथ में आपे एक manual guide दी गई है one-year warranty registration के लिए, एक और card इसमें आपको मिलेगा, side में एक छोटा box है, जिसमें charging cable मिलने वाली है, so charging cable और extra ear tips इसमें दिये गए, इसके लवा box में मिलता है, Meevee Duopods K7 का box, तो यह सारी जो चीजें हैं, इनको side में रखते हैं, तो सबसे पहले हमारे हाथ में आगे है, Meevee का यह earpods का box, आपको जैसे दिखेगा कि starry night जैसा इसका finish दिया गया, चोटे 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 पार्टिकल्स इसमें आपको दिखेंगे, हमारे पास जो color है, वो black या greyish color में है, उपर यहां Meevee की branding दिख जाएगी, और इसके अलावा, पूरे case में कहीं भी आपको button नहीं दिखेगा connectivity के लिए, नीचे यहां पर LED lights दी गहीं है, जो indicators है battery की और connection की, इसको open करेंगे, तो अंदर मिलते हैं, यह earbuds, तो यहां पर उपर जो इसके ear tips है, वो black color के हैं, और इसके जो stems हैं, वो bluish color की है, यहां पर LED light दी गहीं, यह दोनों पर again indicator है की कितनी battery है, connectivity क्या है, तो यह है MIVI के case 7 earbuds का first look, तो यह जो stems है, यह metallic finish में आते हैं, साथ में जो case है, वो भी starry design में आता है, छोटे-छोटे dots आपको मिलेंगे, तो look के मामले में मुझे, मुझे personally first look में यह ठीक लग रहे हैं, because box बहुत मोटा सा है, जैसा आपको दिख रहा है, हाला कि carry करने में काफी easy है, काफी light weight है, छोटा सा है, तो pocket में भी राम से आजएगा, लेकिन एक dip बी जैसा case है, ओपो जो है, या दूसरी companies हैं, Samsung है, वो designing में ज़्यादा better कर रहे है, oneplus के latest year phones आये हैं, हाला कि price range बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर मैं design compare करूं, सस्तों में भी, तो बहुत ज़्यादा amusing design मुझे नहीं लग रहा है इसका, तो ये तो हो गई, इसके designing की, color की, weight की बात, अब इसके सबसे main feature की बात कर लें, जिसके बारे में company ने सबसे ज़्यादा बात की है, वो है इसका AI ENC feature, तो होने क्या वाला है, जब भी आप इने कान में लगाएंगे, तो इसका जो AI ENC feature है, वो करेगा क्या, कि पीछे का जो noise है, क्या है आप किसी public area में हो, या आप travel कर रहे हो, या जिम में हो, किसी भी जगे हो, तो पीछे का जो noise है, वो उसको filter कर देगा, और साथ में जो clarity है आपकी अवास की, उसको और enhance कर देगा, तो यानि कि पीछे का noise भी कट हो रहा है, और आपकी अवास की clarity और enhance होके sharp सामने वाले तक पहुचेगी, तो इससे आपका जो calling का overall experience है, वो काफी अच्छा होने वाला है, ऐसा company का दावा है, company का ये भी दावा है कि इस feature की वज़े से आपको life like experience मिलने वाला है, तो life life experience कैसे होगा, यानि कि आप किसी crowded place में भी बैठके बात कर रहे हैं, तो सामने वाले को आपकी अवास इतनी clear आएगी, और आपको सामने वाली की अवास इतनी clear आएगी, कि आपको ऐसा लगएगा, कि आप बस सामने ही बैठके बात कर रहे हैं, तो ये एक ऐसा feature है in earpods का, जिस पर सबसे ज़्यादा focus किया गया है, तो अपने review में भी हम इस feature पर काफी focus करने वाले, use करने वाले इने काफी crowded place में, और फिर आपको बताएंगे कि क्या सच में in earpods के साथ, life-like calling experience मिलता है या नहीं, अब इसके battery backup की बात कर ले तो ये swift charge technology के साथ आता है, इसका मतलब यह है कि अगर आप 10 minutes खाली इनको charge करेंगे, तो 500 minutes तक का playback time आपको इनके साथ मिल जाएगा, तो यानि आप हरी में और आपने फड़ा फड़ चार्ज किया, तो भी आपको एक अच्छा खासा time मिल जाता है, जिसमें कि आप गाने सुन सकते हैं या calling कर सकते हैं रस्ते में, तो वो वाला battery backup आपको मिलेगा, साथ में इसमें type C fast charging support आता है, जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यह है इसके overall battery और charging की specifications, अब calling experience की बात कर ली, battery की बात कर ली, यह दो main features होते हैं किसी भी earbuds में, लेकिन और क्या एक main feature है जो रह गया है, वो है sound, तो कैसा होने वाला है इसका sound experience, तो डेड़ हजार की almost range में, आपको in earbuds में मिलते हैं 13 mm drivers, तो base आपका काफी अच्छा होना वाला है, अगर आप game भी खेलने के लिए इसको use करने वाले हैं, तो sound experience इतने driver specifications के साथ, यानि की size से highs भी आपको मिलेंगे, mids भी मिलेंगे, low भी मिलेंगे, तो अगर आप music सुनने के शौकीन हैं, तो वो उपर नीचे जो changes होते हैं music में, वो भी आपको इसमें clearly सुनाई देंगे, अगर gaming कर रहे हैं तो और base चाहते हैं, काफी आप ऐसा महसूस करना चाहते हैं, game खेलते time कि आप game खेलर और sound experience, base experience कानों में बहुत अच्छा रहा है, तो उसके लिए भी company का या दावा है, कि ये काफी अच्छा experience देने वाले हैं, total आपको sound के मामले में, हाला कि ये सारे जो दावे हैं, वो company के दावे हैं, जब तक इसका review नहीं करेंगे, इसे हम gaming के लिए, या crowded place पे यूज नहीं करेंगे, हम आपको ये सुनेशित नहीं कर सकते हैं, कि actually में ऐसा ऐसा है, sound experience और gaming की बात हो रही है, तो एक specification और बता दू कि इसमें आपको मिलती है, 50 ms की low latency, ये specification के मामले में अच्छा है, लेकिन ये use करने में कैसा होता है, अगेन हमें review करके पता चलेगा, इसके अलावा, अगर इन earbuds आपको कोई button तो है, कैसे tap करेंगे, कैसे activate करेंगे, तो वो भी आपको बता दे, कि अगर आप game खेल रहे हैं, और आपको battle mode में जाना है, यानि कि आपको clear sound चाहिए, powerful bass चाहिए, कोई lag नहीं चाहिए, तो आपको क्या करना होगा, सिर्फ आपको in earbuds पे triple tap करना होगा, battle mode activate हो जाएगा, जो आपको gaming के मामले में, बहुत powerful sound experience देगा, तो design की बात कर ली, build की बात कर ली, हमने call clarity की बात कर ली, gaming की बात कर ली, sound की बात कर ली, सारी बाते हो गई, एक added feature जो इसमें हमें मिल रहा है, वो और बात कर लेते हैं, वो यह है कि अगर आप gym कर रहे हैं, या jogging कर रहे हैं, या walking कर रहे हैं, और आपको sweat आता है, तो ये खराब होने वाले नहीं है, क्योंकि ये IPX 4 rating के साथ आते हैं, यानि कि किसी भी normal earbuds से, जो ऐसी rating के साथ नहीं आते, उससे 3X जादा ये चलेंगे, जब आपको sweat आ रहा है, या थोड़ा बहुत, हलका बहुत ये गीला हो जाता है, तो ये खराब नहीं होंगे, तो longer life हो जाती है, इन earbuds की चलने के लिए, लंबा चलेंगे, तो 1500 की कीमत में, इतना सब कुछ मिल रहा है, एक बुरी डील तो बिल्कुल भी नहीं है, हला कि review में हम आपको पताएंगे, कि ये जो specs हैं, अगर वो perform भी उतना ही अच्छा करती है, जितनी अच्छी specifications हैं, तो 1500 की कीमत में, आपको ये बच लेने से पहले, सोचना भी नहीं चाहिए, मीवी ने इन ये बच के साथ, sound quality हो, या overall music sound experience, वादे दो बहुत की हैं, पर क्या ये उन वादों पर खरा उतर पाएगा या नी, ये जानने के लिए बने रहे हमारे साथ, जल्दी लेकर आएंगे इसका review, और अगर अभी तर सब्सक्राइब नहीं किया है, तो तुरन जाए और सब्सक्राइब करें,